Welcome to thismomchef. आज हम बना रहे हैं chicken and egg noodles spring rolls. बहुत आसान रेसिपी है, बच्चे भी बना सकते हैं, इतनी मज़ेदार भी होती है और आसान भी होता है बनाना। इसके लिए हमें चाहिए टू कप्स एग नूडल्स, इन्हें हमने पहले से बॉईल कर लिया है। 300 grams of chicken breast pieces julienne cut, 1 cup cabbage shredded, 1 cup capsicum, ये भी julienne cut, salt 1 teaspoon या अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट आप इस्तेमाल कर सकते हैं, red chilli sauce 1 teaspoon, black pepper powder 1 teaspoon, white pepper powder 1 teaspoon, cooking oil 2 tablespoons. सबसे पहले हम एक पॉट लेंगे और उसके अंदर कुकिंग ऑयल को डाल के गरम करेंगे। फिर सबसे पहले चिकन डालनी है। इसे हम 3 से 4 मिनट अच्छी तरह से भून लेंगे, इतना कि चिकन का कलर वाइट सा हो जाए, पिंक ना रहे। और जब इसका कलर वाइट हो जाए तो हम इसमें कैप्सिकम और कैबेज ऐड करेंगे। सब्जियां आप अपनी पसंद की मज़ीद भी डाल सकते हैं। ये तमाम सब्जियां ऐड करने के बाद हम मज़ीद 2 से 3 मिनट फ्राई करेंगे और फिर salt, black pepper powder, white pepper powder और रेड चिली सॉस, ये तमाम चीज़ें भी ऐड करेंगे। अगर आप स्पाइसी पसंद करते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा रेड चिली सॉस भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और 3 मिनट इसको फ्राई करेंगे मज़ीद। ख़याल रखना है कि सब्जियों के क्रंचीनेस ख़त्म ना हो। इसके बाद हम एग नूडल्स ऐड करेंगे जो कि हमने पहले से बॉईल कर लिए थे, और हल्के हाथ से मिक्स करना है ताकि नूडल्स टूट ना जाएं। और फिर मिक्स करने के बाद हम इसे ठंडा होने रख देंगे। जब मिक्सचर रूम टेम्परेचर पे आ जाए तो हम फिर रोल बनाएंगे। रोल बनाने का तरीक़ा बहुत ही आसान है, बिगिनर्स भी बहुत आराम से बना सकते हैं अगर आप वही स्टेप्स फॉलो करें जो आपको वीडियो में इस वक्त नज़र आ रहे हैं। इस तरह से हम इसे रोल करेंगे और फिर मैदे और पानी का जो मिक्सचर जिसे लई कहा जाता है वो लगाएंगे और ये हमारे रोल्स तैयार हैं। अगर आप इन रोल्स को फ्रीज़ करना चाहते हैं तो किसी ज़िप लॉक बैग में डाल के इसे फ्रीज़र में रख दें और किसी भी वक्त इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्राई करने के लिए 1 कप तेल गरम करें और इसको डीप फ्राई कर लें मीडियम हीट पे, ताकि जले नहीं और अंदर से कच्चे भी ना रहें। हमारे बहुत मज़ेदार क्रिस्पी से स्प्रिंग रोल्स तैयार हैं। I am sure आपको बहुत पसंद आएंगे। रेसिपी पसंद आए तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आई है तो फिर लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Good bye.